Beauty with Astrology से मैं Kaamini Khanna आप सभी श्रोताओं का करती हूँ तहे दिल से स्वागत। कैसे हैं आप लोग? अब तो बच्चों के एग्जाम्स खत्म हो गए होंगे और जितनी माएँ हैं, खासकर जो खुद स्टूडेंट्स बनी हुई थी, अब वो रिलैक्स होने जा रही हैं। तो एंजॉय कीजिए अपने आने वाली छुट्टियां। हाँ हाँ, लेकिन मेरा saptahik bhavishya तो सुनते जाइए। 3 April से लेके 10 April तक का saptahik bhavishya मैं आपको बताने जा रही हूँ। अब जो हैं दो ग्रह बदल चुके हैं, जो बुध जो है वो Mesh में आ चुका है, शुक्र जो है वो उच्च का हो चुका है, साथ में 14-15 तारीख के बाद सूर्य भी जो है वो उच्च के हो जाएंगे। तो क्या कहने, April का महीना टनाटन जाने वाला है सबको। Mesh राशि, Mesh राशि के लिए स्थिति अभी मंगल शनि की वो ही बनी हुई है अष्टम में। तबीयत को संभालते हुए आपको रहना है, लेकिन विदेश से कोई अच्छी खबर आपके लिए आने वाली है काम से रिलेटेड। अगर कोई आप प्रेम संबंध में है तो आपका प्रेम संबंध भी आपका सक्सेसफुल होने जा रहा है और आपके खर्चे भी शुभ मंगल कार्यों में या विलासिता पर खर्च होने जा रहे हैं। तो पैसे को बचाइए और एंजॉय कीजिए April में। फिर उसके बाद आती है वृषभ राशि। वृषभ राशि के लिए अब शुक्र चला जाएगा Meen में, तो आपके लग्न का स्वामी है शुक्र और वो उच्च का होने जा रहा है, तो बहुत सुंदर दिखेंगे आप, आपकी पर्सनालिटी अच्छी दिखेगी। आप अगर मीडिया में हैं तो लोग आपको कांटेक्ट करेंगे, आपको काम देंगे। पति पत्नी या पार्टनर के साथ जो स्थिति बनी हुई थी वो अभी कायम है। बस ये देखना है कि गलत खर्चा और गलत संबंध में ना उतरिएगा, आपको तकलीफ हो जाएगी उस बात से। हालांकि जो गुरु राहु चंडाल योग खत्म होने के बाद भी आपको 11 अगस्त के बाद भी अपने माइंड की ये जो डामाडोल स्थिति है ये संभालनी है। उसके बाद आती है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लिए बहुत पराक्रम कर रहे हैं आप, बहुत काम कर रहे हैं, इतना काम कर कर के आप थक रहे हैं। बुधादित्य योग ने आपको बहुत दौड़ाया सरकार, और अब जो है शुक्र भी आ रहा है Meen का, तो अब आपको फल मिलने जा रहा है, आपको काम मिलेगा अच्छा अच्छा, आपको लोग अप्रोच करेंगे बड़े बड़े और उच्च कोटि का काम मिलेगा, खासकर मीडिया से रिलेटेड समझिए या जो भी आप काम कर रहे थे आपको उसमें फ़ायदा होगा। हाँ, आपका जो लग्न का स्वामी है वो लाभ में जाकर भी आपको माइंड को आपको व्यवसायी बनाएगा, आप सही दिशा में काम करेंगे, सोचेंगे, और इसके साथ साथ आपको थोड़ा सा वीकनेस आएगी, उससे बचने के लिए आपको बुधवार को गणेश जी की पूजा करनी। फिर आती है कर्क राशि। कर्क राशि के लिए चंद्रमा इन दिनों जो है अब आपके स्वस्थ होने जा रहे हैं एक आध दिन के अंदर, तो बाद में आपके लिए 5-7 दिन बहुत अच्छे जाएंगे। फिलहाल आपके जो बीते 2-3 दिन थे वो ठीक नहीं गए आपके लिए, क्योंकि आपके लग्न का स्वामी चंद्रमा अष्टम में अस्वस्थ था, शुक्र और केतु के साथ चंद्रमा अस्वस्थ था।
अब मीन में शुक्र आके आपका भाग्य उज्जवल करने जा रहे हैं। बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज आपको सामने आती हुई दिखाई देंगी और 14-15 April के बाद ये स्थिति और भी उजागर हो जाएगी। हालांकि आपको मैंने आगाह किया था कि आपका परिवार के लोगों में कटुता ना फैलाएं, भ्रम फैला हुआ है कि वो लोग आपका साथ नहीं दे रहे और आपको ऐसा लग रहा है आपके बच्चे भी आपका साथ नहीं दे रहे या आपके बच्चे भी तकलीफ में हैं। तो अपना माइंड सही करने के लिए आप कीजिए हनुमान की आराधना, श्री हनुमान जी की आराधना। फिर आती है सिंह राशि। सिंह राशि के लग्न में हो रही गुरु चंडाल युति बहुत विकट स्थिति बनाई हुई है। एक तरफ से तो आप पायस होते हैं और दूसरी तरफ से आपको ऐसे लगता है कि आपने कुछ गलत कर दिया, बड़ी भ्रमित स्थिति है, कई मिसगाइड करने वाले लोग आपको मिल रहे हैं और आपकी पत्नी तो एक बार धार्मिक हो जाती है, पति या पत्नी, या एक बार बहुत ज़्यादा विलासी हो जाते हैं, तो आप असमंजस की स्थिति में है कि हो क्या रहा है। लेकिन अब जो है मीन का शुक्र आने से कम से कम जो आपकी तबीयत खराब थी और आपको जो इलाज नहीं मिल रहा था वो इलाज मिलेगा आपको उच्च का शुक्र, लेकिन इलाज पे भी उच्च कोटि का खर्चा हो जाएगा आपका, तो संभलिए, इलाज अपना संभल के कराइए। फिर आती है कन्या राशि। कन्या राशि के लिए आपके लग्न का स्वामी बुध जाके अष्टम में चला जाएगा। उससे होगा क्या, आप थोड़ा बहुत वीक फील करेंगे। आपको क्या करना है, मूंग साबुत खाना है, पालक खानी है, मेथी खानी, बुधवार वाले दिन कृष्ण की आराधना करनी है या महाकाली की आराधना करनी है और अपनी स्थितियों को कंट्रोल में रखना है। अभी फिर कहूँगी मैं आपसे कि आप इंडोर ट्रैवलिंग यानी कि विद इन india ट्रैवलिंग को आप टाले रहें ताकि आपके जीवन में सुख चैन बना रहे और अपने छोटे भाई बहनों से पंगा मत कीजिए, उनका ध्यान रखिए। फिर आती है तुला राशि। तुला राशि के लग्न का स्वामी शुक्र, क्या कहने, उच्च का होने जा रहा है, बट भैया कहाँ, षष्ठ में, तो दुश्मनों को मात देने वाले हैं आप, जिनको आप दुश्मन समझते हैं। हालांकि इंसान का दुश्मन काम क्रोध मोह लोभ अहंकार होता है और उससे बड़ा दुश्मन कोई नहीं होता। लेकिन जो दुश्मन है आपके, जो आपको भौतिक रूप से लगते हैं, उनको मात देने जा रहे हैं, वो आपके साथ मित्र सा व्यवहार करेंगे। पैसे रुके हुए थे आपके बहुत दिनों से और पैसे के लिए आप परेशान चल रहे हैं। मैंने पीछे भी कहा था कि हनुमान जी की आराधना आपके पैसे खोलने के लिए अति उत्तम रहेगी। और जो आपकी माता जी है उनकी तबीयत का भी ध्यान रखिए आप, क्योंकि उनकी तबीयत आपको संभाले रखना है इन दिनों 18 सितंबर तक। फिर आती है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लिए लग्न में शनि मंगल युति बहुत बेचैन, परेशान, हैरान और भागम भाग और बहुत काम और थके हुए, ये सब स्थिति आपके साथ बनी हुई है। काम के स्थल पे भी आपको लगता है कुछ अच्छा नहीं हो रहा, भ्रमित स्थिति है आपकी, लेकिन एक्चुअली देखा जाए तो आपका अच्छा होने जा रहा है। आपके पंचम स्थान में शुक्र आके आपको सही सोचने की दिशा देंगे, आपके बच्चों का लाभ होगा। अगर आपको किसी से प्रेम संबंध के इकरार करने हैं तो भी आप कर सकते हैं इन दिनों। और दूसरी बात, अगर आपको शादी करनी होगी तो उसका मुहूर्त आपके अगस्त के बाद आ रहा है। फिर आती है धनराशि। धनराशि के लिए आपको बहुत बड़ी बड़ी बातें दिखाई लोगों ने, बहुत बड़ी बड़े काम दिखाए और वो पीछे हट गए। अब आप ये सोच रहे थे कि ये हो क्या रहा है, ये राहु गुरु की युति जो बनी हुई है आपके भाग्य स्थान में, उसकी वजह से ऐसा हुआ। हालांकि सूर्य की आराधना आपको हमेशा आगे ले जाएगी, ये याद रखिएगा। तो सूर्य की आराधना और हनुमान जी की आराधना इन दिनों तो आपको करनी है और सूर्य की हमेशा करनी है। काम आपको आते हैं, काम आप ठुकरा देते हैं, काम ठुकराना ठीक बात नहीं है। काम को अपना लीजिए, छोटे छोटे काम ही बाद में बड़े काम बन जाते हैं। फिर आती है मकर राशि। मकर राशि के लिए खूब प्रवास हो रहा है, खूब जगह जगह जा रहे हैं आप, अच्छा अच्छा प्रवास कर रहे हैं, खूब पैसा मिल रहा है। ये स्थिति अब और अच्छी हो जाएगी और आपको पूरे india भर से अच्छे अच्छे काम मिलेंगे। अगर आप कहीं प्रवास में कमाते हैं तो याद रखिएगा पैसा आएगा, लेकिन पैसा संभालना बहुत बड़ी बात है। जो आपका संभल नहीं रहा है तो पैसा को संभालिए और अपने पेट को भी संभालिए। आपके पेट से रिलेटेड कई परेशानियां आपको हैरान कर रही हैं। फिर आती है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए काम से रिलेटेड प्लेस में आपके बहुत झगड़े फसाद चल रहे हैं और आप सोच रहे हैं कि चारों तरफ से आप अस्वस्थ हो रहे हैं। आपको महाकाल या महाकाली की पूजा करनी चाहिए, महामृत्युंजय के जाप करनी चाहिए ताकि आप इस स्थिति से निकलें। आपका परिवार आपको सपोर्ट करने जा रहा है, सरकार बहुत अच्छे से आपके परिवार वाले आपके साथ खड़े हो जाएंगे और आपकी आने वाली सब परेशानियों को वो दूर करने में सक्षम रहेंगे। हालांकि जो चंद्र की स्थिति है, जो गोचर की, वो भी अच्छी है और आपको एक से दो दिन में पैसा भी मिलेगा, लेकिन बहुत बड़ी इनकम अगर आपको होगी तो आपको ये ध्यान रखना है कि वो पैसे को आपको संभाल लेना है। फिर आती है Meen राशि। Meen राशि के लिए लग्न में बुधादित्य योग बना हुआ था बहुत दिनों से, अब वो स्थिति बदल गई है। आप बहुत काम कर रहे थे, आप बहुत मेहनत कर रहे थे, लेकिन अब आपको ऐसा लगेगा कि आपका काम नहीं हो रहा है। ये सब आपकी सोच है सरकार, आपके जुबान की वजह से, आप जो लोगों के लिए अच्छा सोच नहीं रहे थे उस वजह से ऐसा हो सकता है आपका भाग्य अटक गया है। आपको भाग्य को ना अटकने के लिए आपको लोगों से मिलकर चलना है, लोगों की शंकाएं दूर करनी है आपके विषय में, और आपके लिए जो लोग सोचते हैं उस विषय की पिक्चर बदलनी पड़ेगी। पॉजिटिव होकर आपको लग्न में शुक्र आकर आपके प्रेम संबंध बढ़ाएगा। अवांछित प्रेम संबंधों से बचिए आप, क्योंकि विलासिता की ओर आपके कदम बढ़ेंगे। ये था 3 April से लेकर 10 April तक का saptahik bhavishya आप सबके लिए। छुट्टियां आ गई हैं और बच्चे बड़े खुश हैं कि मम्मी पापा ने टूर के प्रोग्राम बनाए हुए हैं, इधर उधर जाने के लिए बैग पैक हो रहे हैं और तरह तरह के क्लासेस भी खुल रहे हैं। मैं भी खोल रही हूँ मेडिटेशन वर्कशॉप और एस्ट्रोलॉजी वर्कशॉप। अगर आपको भी ज्वाइन करना है मेरा वर्कशॉप तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं मेरी मेल पर, मेरे फ़ोन नंबर्स पर जो इंटरनेट पर हैं, kaaminikhanna@gmail.com। Beauty with astrology का संदेश है, पौधे लगाइए, वृद्धों की सेवा कीजिए, उनका आशीर्वाद लीजिए, शनि राहु के ताप से बचिए और व्यवसाय बढ़ेगा अपने आप पौधे लगाने से। तो प्लीज़ ये करिए। नमस्कार, धन्यवाद।